पहले नंबर पे हैं The Man From Nowhere Remake Rocky Handsome Rocky Handsome The Action Classic The Man From Nowhere की Classic Remake है मूवी में हीरो एक रशन आद्मी है जोकि पॉन्ट शोप का ओनर है वो एक छोटी सी बच्ची के साथ रश्टा बना लेता है जिसकी मां एक ड्रॉक एडिक्ट होती है आगे उसकी मा मारे जाती है और उस बच्ची को किद्नेप कर लिया जाता है तो हीरो उसे बचाने की कोशिश करता है क्योंकि उसके खुद की पत्नी और बेटी मारे गए होते हैं बहुत पहले जब वो एक सीक्रेट एजिंट होता है कहानी के अलावा मुविस के सीन्स भी एक जैसे ही है वाइट इन सिक्वेंसेज, इमोशन स्ट्रेस, सब कुछ कॉपी किया गया है दूसरे नमबर पे है आई सौ दर डैवल, रिमेक एक विलन दोनों फिल्मों में एक ही कहानी दोहराई गई है एक विलन को देख चुके लोग मुवी के कहानी जानते ही होंगे कि कैसे एक साइकोफेटिक मेनियक फीमेल ली टोल को मार देता है जब वो अपने फियोंसे से बात कर दे ही होती है और पिर कैसे उसका फियोंसे बदला लेता है तो स्पागल आदमी को बहरे मीं से मार के एक विलन का तो पता नहीं लेकिन आइस अगर डेविल एक होरर थ्रीलर थिम्ट मूवी है जिसे अपनी स्टोरी और डिरेक्शन के लिए बाइक संग आर्ट सावाट्स दिया गया था जिसका मतलब है मूवी क्रिटिक्स को भी बहुत पसंद आई थी तीसरे नंबर पे है ओल्ड बॉय रिमिक जिन्दा जिन्दा 2006 की मूवी है ये मूवी एक एक एक्जामपल है बिना पर्मीशन के बहुत अधिक इंस्पिरेशन लेने का मूवी में एक आदमी को कमरे में 14 साल के लिए बन कर दिया जाता है शायद कोरिया वालों ने 14 साल के बनवास से ये आईडियो चुराया होगा एनिवेज जब वो आदमी बहार आता है तो वो एक महिना से मिलता है जो कि उसकी मदद करती है इन सब के पीछे मास्टर माइंड को ढूनने में आगे उसे बता चलता है कि उसने कई साल पहले कुछ पुरा किया था इसके लिए उसे ही सजा दी गई ये अलग बात है कि बॉल्वड मूवी जिन्दा कॉपी की गई है कॉरेन मूवी दा ओल्ड बॉई से लेकिन ट्रैक्ट ये भी है कि ओल्ड बॉई भी इंस्पाइड है एक जैपेनिस मूवी से कैर कोई वर्ग नहीं पढ़ता दोनों ही मूवी बूरिंग है मज़दार बात ये है कि जिन्दा मूवी के डिरेक्टर को इस मूवी के लिए काफी को सुनने को मिला था चौते नंबर पे है सेवन डेज इस बिकांज जजबा फ्रेंच शायब आपको यार नहीं होगा 2015 में एश्वर राय बच्चन की एक मूवी आई थी जजबा जो की बॉक्स ओफिस डिजास्टर थी ये फिल्म कोरन फिल्म सेवन डेज ते काफी हद तक इंस्पार है दोनों मूवी की कहानी में एक्टरिस सिंगल मॉम और एक सक्सेस्फुल लॉयर भी है मूवी की कहानी में उसकी बेटी को इद्नैप कर लिया जाता है और अपनी बेटी को बचाने के बदला उन्हें एक क्रिमिनल का केस डिफंट करना होता है ये दोनों मूवी इतनी हद तक सिमिलर है कि इंकी ड्रेसेस भी एक जैसी है पाँवे निम्बर पे है माई से गल्स अगली और पगली अगली और पगली ये टाइडल सुना सुना सा लगता है वैल ये एक बॉलिवूड मूवी है जो की साल 2008 में आई थी एक बार फिर से बॉलिवूड आल टाइम कॉमेडी प्लस रोमेंटिक मूवी में माई से सीगल से कॉपी करने की सोची और नतीजे में उन्हें मूगी खानी पड़ी दोनों मूवी की कहानी में एक इंजिनेरिंग स्टूडेंट एक सिर्फी लड़की से मिलती है जो कि उन्हें प्यार के चक्कर में उल्टे उल्टे काम करवाती है ऐसे नहीं है कि अगली और पगली एक वर्ट से इस मूवी थी के बजाए इंडियन ओडियंस शायद इस टाइम के जानवे के लिए उस समय तयार नहीं थी जिस किसी ने भी माई सैसी कल मूवी नहीं देखी मैं उन्हें ये मूवी हाईली रेकमेंड करना चाहूँगी छटे नमबर पे है आवारापन इम्रान हाश्मी स्टेरिंग ये मूवी बॉक्स ओफिस हिट थी और ओडियंस ने भी इस मूवी को काफी पसंद किया था लेकिन आप सब को यह जान के धगा लगेगा इतनी क्लासिक मूवी भी कॉपीड है कोरेन मूवी अब बिटर स्विट लाइफ से क्रिटिक्स की मताबित कोरियन वर्जन में कहानी और एक्टिंग उतनी इंपैक्ट्पल नहीं थी वही इंडियन वर्जन में डिरेक्शन प्लस विलन दोनों दगड़े थे अब अंत में सात्वे नंबर पे हैं इम्रान हाश्मी की एक और मूवी मदर 2 इनफैक्ट मदर की पूरी सीरीज ही नॉन बॉलिवड मूवी से कॉपिड है लेकिन यहां पर हमारा फोकस मदर उपर है दोगी कोरन मूवी बच्चे से कॉपी की गई है तो चल यह बात करते हैं इन दोनों मूवी की सिमिलारिटीस के बारे में दोनों ही मूवी में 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 लीड एक एक पॉलिस आफिसर होता है और फिमें लीड कास्क एक प्रोस्टिटूट होती है जो कि क्राइम थीलर है वह डिरेक्टर्स आवारा पन बॉलिवड पसाला डाल के रोमंटिक थीलर कर गया वेल मूवी ब्लॉग मस्टर रही और बॉलो डॉर्टन को कुछ अच्छा देखने को मिला को एन मोवीस के मतौलत तो गाइज आज का वीडियो यही के समाप्त होता है अगर आपको मेरा कॉंटेंट पसन आया हो तो प्लीस सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट लाइक ओन वीडियो थैंक्यू गाइज